हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल क्लास 10 एक्सोसाइज 1.1 कोश्यर नम्हर सेकिंड यहां पर हमने क्या करना है लैट कर लेना है एनी पॉजिटिव इन टीचर ठीक है एंड जो बी है वो हमारी क्या इक्वल है 6 यह किससे करना है include matter algorithm से करना है ठीक है इसमें देखो a equal to b square plus r यहां पर यो r है 0 से उपर होना चाहिए और b तक होना चाहिए b से greater attack होना चाहिए possible value क्या है r की 0 1 2 3 4 5 क्यों क्योंकि b 6 है इसली 6 से कम कम lines यहां पर value होनी चाहिए ठीक है उसके बाद r अगर हम r को 0 put करते हैं ठीक है तो यह है यह formula देखो ठीक है इसमें a यहां पर b हमारा क्या है 6 है तो b का square ठीक है r हमने क्या put किया यहां पर 0 अगर 0 put गई यह कुछ भी नहीं रहा a equal to 6 square ठीक है तो 6 क्या है हमारा 6 number even है this is even ठीक है इसी तरह से फिर हमने 1 put करना है 1 put किया तो last में 1 आएगा plus 1 तो यह क्या है 1 odd है यहां पर लिख दिया odd ऐसे 2 even है plus में 2 किया तो even आ गया यहां पर अगे 3 किया इसी formula में सब कुछ plus करना है यहां पर 1,2,3,4,5,6,6 हमारा last number इसलिए 6 नहीं करेंगे 5 टक हम जरूर करेंगे ठीक है यह देखो friends ठीक है उसके पर जब हमने 5 किया तो 5 नंबर क्या है odd 4 even 3 odd 2 even 1 odd ठीक है इसी तरह से यह सम हमारा complete हो गया ठीक है last में हमने एक line लिखनी है Any positive odd is in the form of 6Q plus 1,6Q plus 3,6Q plus 5 यह हमारी book की statement में DE गही है जिसके लिए हमने यह line जरूरी लिखनी है यह one marks के लिए line होती है अगर हम नहीं लिखेंगे तो हमारे marks कम हो जाएंगे इसलिए यह लिखनी जरूरी है Thanks friend for watching this video like and share it and also comment it किता है